पहली बात आप समझें कि जो भी मेरे साथ पास्ट में हो चुका है वो गया यस्टेडे इस ए हिस्ट्री, तुमॉरो इस ए मिस्ट्री, तुडे इस गिफ्ट, लेट इस सेलेब्रेट, लेट इस एंजॉए आप चाहे जिस भी परिवार में हैं, चाहे जितनी भी चुनौती हैं, आप इस बात को जरा समझें, कि जो हो गया वो हो गया, मेरी जिन्दगी में आज से शुरू करती हूँ, जब तक ये विचार नहीं आएगा, तब तक काम बनने वाला नहीं है आप अपने मन को जैसे सिगनल देंगे, वैसे वैसे या आंसर आने शुरू हो जाएंगे हम किस चीज को किस्मत कहते हैं, पता है, जो समस्या हमारी जिन्दगी में होती है, और उसकी समधान नहीं होती है, उसी को हम किस्मत कह देते हैं माल लीजे, मेरे कुछ अर्मान है, वो पूरे नहीं हो रहे हैं, चुकि वो पूरे नहीं हो रहे हैं, जिस चीज के अर्मान पूरे नहीं हो रहे हैं, उसी को मैं किस्मत कह देता हूँ हमारे मन में किसमत की कोई universal परिभाशा नहीं है जो हमारी समस्या होती है वही हमारी किसमत बन जाती है हम इस बात को स्विकार करें कि या तो हमें married life में entry नहीं करना था और अगर हम entry कर गए हैं तो हम इसको स्विकार करें कि सारी चीजें मेरे मन के मुताबिक होना संभव नहीं है ये स्विकार भाव लाना ही अपने आप में एक नहीं किसमत बनाना है आप जब भी परिशान भीतर में होंगे तो याद रखिएगा जो स्थिटी चल रही है उसको हमने स्विकारा नहीं है कुछ चीजें आप बदल सकते हैं और कुछ चीजें बदल नहीं सकते हैं तो जो बदल सकते हैं उसके लिए प्रियास किया जाए जो बदल नहीं सकते हैं उसको स्विकारा जाए या 24 गंटे लडाई करते रहो स्ट्रेस में आती है आप जितनी लडाई भीतर में करेंगी उतना आपका एड्रेनल अंदर में अड्रेनल एक्टिव होगा उतना हाइपर टेंशन होगा आप अपने मन में कल्पना करें आपके सामने नजर आ जाएगा कहां कहां वो एरिया है जहां मैं एकसेप्ट नहीं कर रही हूं और मन में एक फिक्चर लाया है कि मैं उनसे सबी व्यक्ति को स्विकार करती हूं जिनको मैं बदलने में समर्थ नहीं हूं आप अगर दुनिया को बदलने के चक्कर में निकल गए तो स्ट्रेस में आ जाएंगे इस दुनिया में हम केवल एक ही व्यक्ती को बदल सकते हैं आएंगे अगर आप बता नहीं कि कोई गुंजायूष नहीं है मुझे एक जिंदगी मिली है मेरी एरंज लाईव सकतर साल प्लस या माहिनश हो सकती है इस में मुझे पता है कुछ चीजों को मैंबडल सक्ति हूं कुछ चीज़ों को मैं बडल नहीं सकती हूं जिसको मैं बदल सकती हो, इसको मैं बदलू, जिसको मैं नहीं बदल सकती हो, इसको मैं स्विकार करूँ, ये बैलेंसिंग जिस दिन मैंने करना सीख लिया, उस वक्त जिस चीज का जन्म होगा, वो एक नई किसमत होगी. एक कैदी बरसो बाद अपने घर लौट रहा है, ट्रेन में यात्र कर रहा है, उसके साथ एक और पैसेंजर है, जो कभी है, कभी, अगले दिन स्टेशन आने वाला है, तो कैदी कहता है इस कभी से, भाया जरा देखना मेरा स्टेशन आया है कि नहीं, जब आने वाला स्टेशन पे सफेद घंडी लगा देना, मैं सभूगा मेरे गाव ने मुझे माफ कर दिया है, और नहीं माफ किया है, तो लाल घंडी लगा देना, मैं आगे निकल जाओंगा गाव में नहीं, मुझे बेज़दी बरदाश, मैं देखना चाह रहा हूं कि स्टेशन पे घंडी का रंग सफेद है, पांच मिट के बाद वो पलटता है, उसकी आँखों में आसू है, और ये कैदी कहता है कि आप बोलने की जरूरत नहीं है, मैं समझ गया जंडी जो हैं वो लाल है, बेखूफ, स्टेशन क्या पूरा गाव सफेद जंडी से भर गया है, स्टेशन क्या पूरे इस चक्कर में मत जाईए, अगर लोग बदल जाते तो कितनी अच्छी बात हो जाती, नहीं बदलते हैं, लोग बदलने की बात करते हैं, मेरा ये रोज का काम है, हजबन वाइफ को बदलना चाहती है, वाइफ हजबन को अल्टीमेटली दोनों बच्चों को बदलना चाहती और बच्चा कहता ममी बापा को पहले बदलना है सर उसके बादम बदलना है नेक्स्ट पॉइंट जो है वो हमें देखना पड़ेगा मेरा द्रिष्टी कोण कैसा है 24 गंटे का ब्योरा रखी और जरा चेक कीजे मेरे अंदर ज्यादा तर विचार कैसे चलते है अगर आपका परसेंटेज अफ विचार नकरात्मक है तो इसका मतलब आपके अंदर बहुत सी नकरात्मक ता भरी हुई है तो आप दो दिन का अंकड़ा रखे कि मेरे परसेंटेज अफ विचार कैसे है आप पाएंगे हाँ नेगटिव जादा है बस खाली तीसरे दिन से ये प्रयास करना है कि मैं नेगटिव विचारों को एंटर्टेन नहीं करूंगी हमारे अंदर ये केपैसिटी होने चाहिए कि मैं ये डिसाइड करती हूँ मैं इस नेगटिव बात को अपने अंदर डालने की इजाज़त नहीं दूंगी उसी का गीत लोगों के सामने गाया करते थे कभी कभी तो जजबात में आंसू भी बहाया करते थे परन्तु अकसर लोग हमारे आंसूं को देखकर हसी उड़ाया अचानक जीवन ने नया मोर लिया और हमने अपनी परिशानियों को बताना ही छोड़ दिया अब तो दूसरों की जिंदगी में भी हसी का बीज बो देते हैं और खुद को अगर रोना भी पड़े तो हस्ते हस्ते रो देते हैं